उस अंसार में मैं कुषल सार्थी के रूप में प्रसिद्द हूँ अब ऐसा भला क्यों है कियोंकि मैं क्षण्ड प्रती-क्षण्ड रत की, डूर अपने हाथ में पूर्ण रूप से थाम ही रखता हूं जैसी ही रत मार्क से भटकने लगे उसी क्षन उसे मार्क पे ले आता बस इसलिए सब मुझे कुशल सार्थी कहते हैं अब आपको भी आपके जीवन में कुशल सार्थी बनना होगा अर्थाद आपको रत नहीं चलाना है बस भावनाओं पर नियंतरन रखना है कभी-कभी जीवन में ऐसे कार्या आते हैं जिसमें मन को रस्त नहीं मिलता तो मन जो है बार-बार उस मार्क से भटकने लगेगा उस मार्क से विचलित होकर कहीं और ही जाने लगेगा तब आपको अपने मन पर पूर्ण नियंतरन पाना होगा इसके डोर अपने हाथ में पूर्ण रूप से थामे रखनी होगी है और जैसे ही मन भठका उससे मार्क पे ले आएगे कुना भठकेगा कुना मार्क पे ले आएगे स्वरंट रखिए जब आथ अपने मन पर नियंतरन पालेंगे जीवन पर नियंत्रण पालेंगे अपने जीवन में कुशल सार्थी बनी है मन चाहे स्थान मन चाहे लक्ष तक पहुच सकते हैं और तब यह मन और जीवन